Hello friends, welcome back to my channel Aadi cultural world. Kanha ji के सभी भक्तों को मेरी तरफ से राधे कृष्णा। तो देखिए फ्रेंड्स, आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी new design winter special dress बनाएंगे। आप देख सकते हैं इसका लुक कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है और ये जो ड्रेस है वो हम तीन और चार नंबर के कान्हा जी को बहुत आसानी से पहना सकते हैं। इस ड्रेस को बनाना बहुत आसान है, मैंने एकदम सिंपल तरीके से ये ड्रेस बनाना बताया है। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे कि आप भी आसानी से ये ड्रेस बनाकर कान्हा जी को पहना सकें। अगर आप ड्रेस से रिलेटेड या फिर वीडियो से रिलेटेड कोई नॉलेज चाहते हैं या फिर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है आदि कल्चरल वर्ल्ड 268। साथ ही साथ मुझे फॉलो भी करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये बहुत ही खूबसूरत सी कान्हा जी की new design winter special dress बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ड्रेस बनाने के लिए हमने डार्क पिंक कलर और ये येलो कलर का ऊन ले लिया है। साथ ही साथ हमने ये दस नंबर की क्रोशिया यूज की है। ये जो डार्क पिंक कलर का ऊन है ना, ये काफी पतला था, इसीलिए मैंने इसको डबल करके यूज किया है। अगर आप मोटा ऊन ले रहे हैं तो उसको सिंगल ही रखें। अब सबसे पहले हम कान्हा जी के लिए चोली बनाएंगे। तो चोली बनाने के लिए हमें देखिए इस तरीके से एक लूप बनाना है और लूप के अंदर हम क्रोशिया डालेंगे, फिर ऊन को क्रोशिया में फंसा कर लूप में से निकाल लेना है। फिर इसको हम खींच के ऐसे टाइट कर लेंगे जिससे कि यहाँ पे एक हुक की तरह बन जाएगा। अब हमें क्रोशिया में ऊन को लेना है और लूप में से निकाल लेना है। तो ये एक चेन बन गई। फिर से हम क्रोशिया में ऊन को लेंगे और यहाँ लूप से निकाल लेंगे तो ये दूसरी चेन बन गई। ठीक इसी तरीके से हमें टोटल बीस यानी कि ट्वेंटी चेन्स बना के कंप्लीट कर लेनी है। बीस चेन बनाने के बाद अब यहाँ से जो एक्स्ट्रा ऊन है तो थोड़ी सी जगह छोड़ते हुए हमें इसको कट कर लेना है। अब हमें किनारे से दो चेन छोड़ देनी है, एक दो, और तीसरी चेन में हम ऐसे क्रोशिया को डालेंगे और ऊन को फंसाकर निकालेंगे। दो फंदे हुए क्रोशिया में ऊन को लेकर इन दोनों फंदों से निकाल लेना है। इस तरीके से ये सिंगल क्रोशिया बन गई। अब इसके बाद वाली चेन में से भी हम एक बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ऐसे ही हर एक चेन में से एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाते हुए हमें ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है। अब हमें इसको पलट लेना है और पलट कर हम तीन चेन बनाएंगे पहले। तो ये एक, दो और ये तीन। तीन चेन बनाने के बाद हमें क्रोशिया में ऊन को लपेटना है और जहां से हमने ये तीन चेन बनाई है उसी चेन में हम फिर से क्रोशिया को डाल के ऊन को फंसाकर निकालेंगे। क्रोशिया में तीन फंदे हो गए तो हमें क्रोशिया में ऊन को लेकर दो फंदों से निकालना है। दो फंदे बचे तो अब हम क्रोशिया में ऊन को लेकर बचे हुए दो फंदों से निकालेंगे। तो इस तरीके से एक ही चेन में से हमने दो डबल क्रोशिया बनाई है, क्योंकि ये जो शुरू में हमने तीन चेन बनाई थी उसको भी हम एक डबल क्रोशिया ही मानेंगे। फिर उसी में से हमने एक डबल क्रोशिया और बनाई, तो इस तरीके से ये दो डबल क्रोशिया हो गई हैं। अब इसके बाद वाली चेन में से भी हम दो बारी डबल क्रोशिया बनाएंगे तो ये एक हो गई और ये दो हो गई।
ऐसे ही हमें हर एक चेन में से दो दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है। अब इसका लुक कुछ ऐसे आ जाएगा और अब जो टोटल चेन्स हैं वो 38 हो गई हैं। तो हम कान्हा जी के लिए अब स्लीव्स बनाएंगे। तो सबसे पहले किनारे पे हमें तीन चेन बना लेनी है, ये एक, दो और ये तीन। तीन चेन हमने बनाई। अब इसके आगे की पांच चेन में हमें एक एक बार डबल क्रोशिया बनानी है। तो शुरू में हमने ये जो तीन चेन बनाई थी इसको भी हम एक डबल क्रोशिया ही मानेंगे। फिर उसके आगे की पांच चेन में हमने एक एक बार डबल क्रोशिया बनाई, तो अब टोटल ये छह डबल क्रोशिया हो गई हैं। अब हमें आठ यानी कि एट चेन्स काउंट करके छोड़ देनी है। One two three four five six seven और ये एट। एट चेन्स हमने छोड़ दी। नाइन्थ चेन में हमें फिर से यहाँ पे डबल क्रोशिया बनानी है इस तरीके से। तो देखिए अब यहाँ पे कान्हा जी के लिए एक स्लीव बनकर बिल्कुल तैयार है और इसका लुक बहुत ही अच्छा लग रहा है। अब यहाँ पे जो हमने एक डबल क्रोशिया बनाई है ना, इसके आगे की नौ चेन में भी हम एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक डबल क्रोशिया हमने पहले से बनाई है, नौ डबल क्रोशिया हम और बनाएंगे तो सेंटर में टोटल दस डबल क्रोशिया हो जाएंगी। बीच में दस डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट करने के बाद अब हमें फिर से एट चेन्स काउंट करके छोड़ देनी है। One two three four five six seven और ये एट। नाइन्थ चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, जिससे कि हमारे कान्हा जी के लिए दूसरी स्लीव भी बन जाएगी। तो यहाँ पे ऐसे हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कान्हा जी की दूसरी स्लीव भी बन गई है। अब ये जो एक डबल क्रोशिया हमने बनाई है ना, इसके आगे पांच चेन बची हैं, इसमें से भी हम एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो इधर भी टोटल छह डबल क्रोशिया कंप्लीट हो जाएंगी। जैसे कि हमने शुरू में भी यहाँ पे छह डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट किया था, वैसे इधर भी हमें छह डबल क्रोशिया बनानी है। पूरी लाइन बना के कंप्लीट करने के बाद अब देखिए कान्हा जी के लिए बहुत ही सुंदर सी स्लीव बनकर तैयार है। अब हमें इसको पलट लेना है और हम तीन चेन बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। अब हमें इसके बाद वाली चेन में से सिर्फ एक डबल क्रोशिया बनानी है, फिर इसके बाद वाली चेन में से भी हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ऐसे ही हमें हर एक चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारे कान्हा जी के लिए चोली बनकर बिल्कुल तैयार है और इसका लुक भी बहुत अच्छा लग रहा है। अब हम ड्रेस की घेर बनाएंगे। तो इस तरीके से सबसे पहले हमें चार चेन बनानी है, ये एक, दो, तीन और ये चार। चार चेन हमने बनाई। अब यहाँ से हमें देखिए एक चेन छोड़ देनी है और दूसरी चेन में डबल क्रोशिया बनानी है।
तो इस तरीके से यहाँ पे एक ब्लॉक की तरह बन जाएगा। फिर से हमें एक चेन बनानी है और नीचे से एक चेन छोड़कर दूसरी चेन में से डबल क्रोशिया बनानी है। तो ये दूसरा ब्लॉक बन गया। फिर से हम ऊपर की तरफ से एक चेन बनाएंगे और नीचे एक चेन छोड़कर दूसरी चेन में से डबल क्रोशिया बनाएंगे। ऐसे ही ब्लॉक्स बनाते हुए हम ये पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे। ब्लॉक्स बना के कंप्लीट करने के बाद अब हमें इसमें येलो कलर का ऊन जॉइंट करना है। तो मैंने देखिए यहाँ पे ये येलो कलर का ऊन ले लिया है और लास्ट में जो एक फंदा बचा है ना, इसमें से हम इस तरीके से ये येलो वाला ऊन निकाल लेंगे। फिर हमें नॉट लगाकर इसको जॉइंट कर लेना है यहीं पे। जॉइंट करने के बाद अब देखिए जिस फंदे में हमने ऊन को जॉइंट किया है उसी में फिर से हम क्रोशिया को डालेंगे और ऊन को फंसा के ऐसे निकाल लेंगे। साथ ही साथ ये जो पिंक वाला ऊन है इसको हमें यहीं पे छोड़ देना है क्योंकि अभी हमें फिर से पिंक कलर के ऊन का यूज करना है, इसीलिए मैं इसको कट करके नहीं निकाल रही हूँ। अब हमें तीन चेन बनानी है, ये एक, ये दो और ये तीन। तीन चेन बनाने के बाद अब ये जो हमने ब्लॉक बनाया है ना, इसमें से हमें पांच डबल क्रोशिया बनानी है। तो इस तरीके से यहां से हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। पांच डबल क्रोशिया हो गई। अब इसके बाद वाला जो ब्लॉक है इसमें से भी हमें पांच डबल क्रोशिया बनानी है। ऐसे ही हमें हर एक ब्लॉक में से पांच पांच डबल क्रोशिया बनाते हुए ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है। पूरी लाइन कंप्लीट करने के बाद अब देखिए घेर कुछ इस तरीके से आ जाएगी। अब हमें येलो कलर के ऊन से ब्लॉक्स बनाने हैं। तो जैसा कि हमने पिंक कलर के ऊन से ब्लॉक बनाए थे उसी तरीके से पहले हमें चार चेन बनानी है, एक, दो, तीन और ये चार। फिर एक चेन छोड़ के दूसरी चेन में से हम डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर हमें एक चेन एक्स्ट्रा बनानी है ऊपर और नीचे से एक चेन छोड़ के दूसरी चेन में से डबल क्रोशिया बनानी है। ऐसे ही ब्लॉक्स बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करनी है। येलो कलर के ऊन से भी हमने देखिए ब्लॉक्स बना के कंप्लीट कर लिए हैं। अब लास्ट में जो एक फंदा बचा है तो हमें इसको यहीं पे लॉक कर लेना है क्योंकि अब हमें येलो कलर के ऊन का काम नहीं है। तो इस तरीके से हम लास्ट वाले फंदे को ढीला करेंगे और जो बचा हुआ ऊन है इसमें से ऐसे निकाल के फिर खींच के टाइट कर देंगे। अच्छे से टाइट करना है हमें इसको। थोड़ी सी जगह छोड़ते हुए एक्स्ट्रा ऊन कट करेंगे।
अब जहां से हमने इसको लॉक किया है उसी चेन में हम फिर से डालेंगे क्रोशिया को। और यहाँ पे ये जो हमने पिंक कलर का ऊन रखा था ना, इसको ले लेना है हमें और इसमें से निकाल लेना है। निकालने के बाद अब हमें फिर से तीन चेन बनानी है, एक, दो और ये तीन। और ये जो हमने ब्लॉक बनाया है ना, इसमें से पांच बार डबल क्रोशिया बनानी है। तो ये एक, दो, तीन, चार और ये पांच। ऐसे ही हर एक ब्लॉक में से पांच पांच डबल क्रोशिया बनाते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। हर एक ब्लॉक में से हमने पांच पांच डबल क्रोशिया बनाते हुए ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लिया है। अब लास्ट में जो एक फंदा बचा है हमें इसको यहीं पे लॉक करके एक्स्ट्रा ऊन कट कर लेना है। लॉक करने के बाद अब देखिए ड्रेस का लुक कुछ ऐसे आ जाएगा। लास्ट में हम इसमें पीछे की तरफ से टिप टैप बटन लगाएंगे। तो मैंने यहाँ पे ये टिप टैप बटन ले लिया है, इसको ऐसे हमें ओपन कर लेना है और पीछे में एक पीस हम इधर की तरफ लगा लेंगे और दूसरा पीस हम इस तरफ से लगा लेंगे, जिससे कि कान्हा जी को ड्रेस पहनाकर फिर हम इसको ऐसे बंद कर सके। अगर आपके पास टिप टैप बटन नहीं हो तो आप इसकी जगह पे हुक या वेलक्रो भी लगा सकते हैं। फिर हमारे कान्हा जी के लिए बहुत ही सुंदर सी ड्रेस बनकर बिल्कुल तैयार है।